कि अग्णुब करते हैं आप लोग अच्छे होंगे और अपनी त्यार इकोपेटर धंक से करते होंगे तो फ्रेंड्स से प्रिब्यस क्लास में हम लोगों ने जो है फटलाजर के बारे में कवर किया था तो उसमें फटलाजर का वर्गी करण हमने देखा था हाँ चारों के बारे में पढ़ा था ठीक है और उसमें थोड़ा हमने लाट टाइम यह क्या पढ़ा था उसमें अ आगली जाएशन के मांदेम्स से सब्से ज्यादा हान होती है तो यूरीया का है अगर मिर्दा की पूछते हैं तो कैल स्कृत मिर्दाओं का जो हता है वहांदो में पढ़ा था आज हम फास्ट रेटिक और पढ़ेंगे ठीक है और इसके बाद मेठोड आप जो है फटलाजर अप्लिकेशन के बारें पढ़ेंगे ठीक है तो क्लास में बने रहेगा राज कैसी लगे ज़रू बताएगा ठीक है और वीडियो को जाद जाद लोगों के पास टाइम को तैयार करना है त्ट शॉंद ग升नात की पूछ लेता है कि मतारा में कितनी होती है होती है और में कितना होता है जितना होती है यह होगया जब आप बनाएंगे चोठी पार्टों में ऐसे देखेंगे आप डेबल पर रखेंगे तो धीरे-धीरे करके यार ज़रूरी नहीं है कि आप एकी दिन में पूरा पढ़ां नहीं यहां पीडिन में दोचार पढ़ लेज यह को सब्सक्राइब होती है चैनल लेपित कितनी होती है चैनल से 57 008 और चार परसेंट की कि नहीं होती है जो है फारन कि याद करना है और परिशान नहीं होना इसके बाद जिसमें नाट्रोजन जिसमें पाया जाता है आप और लिखना और लिखना जो है यह किस फार्म में बिलता है ठीक है हमने यूरिया में बताया था इंपोर्टन चीज है उसके छिड़काव के लिए कितना परसेंट उसमें छिड़काव करते हैं यह दो में भाड़े हैं ठीक है और इसके नेचर कैसी होता है अमली परवित्त के नेचर होता है पादों को आशानी से प्लब्द होते हैं परियोग नहीं किया जाता है ऐसे पूरा नोट से पढ़ेंगे तो देरे-देरे करके एक पेज में पूरा और रखेंगे तो कहने का मतलब दो तीन पेज में आपको रख लेना है और दो तीन परस्तों यहां से बनेगा है बनेगा है इंपॉर्टेंट है तो आगे बढ़ी आज चलते हैं हम ऐसे करिएगा मेहनत करोगे तो तभी सेलेक्शन मिलेगा आपको चाउतिस्यों लोग हो और मतलब चाउतिस्यों वैकेंसिया है लोग कम से कम 40,000 लोग है तो आप कुछ अलग तरीके से जब करेंगे तभी जो है आपकी आप सफलता के पास परिशान इतने लोग परिशान हो जाओगे तो उसकी कोई कलपना नहीं की जा सकती है इसलिए जो है आप क्या करेंगे अभी इसे अपने पिनों से हाथ से मेहनत कीजिए दिखावे पर पढ़ने की कोई आवा सकता नहीं है और प्रीविएस यह लगाते रहिएगा जिसे जि को परिशन का मतलब होता है तो इक्जाम में आयों को करना है कोई बुक आप जो भी है प्रीविस होना की इसके बाद करते हैं तो आपने चारों के बारे हम पढ़ लिया था हम लों हमने बॉलिटाइजेशन का पढ़ा था दिन आर्टिफिकेशन के पढ़ा था ठीक है तो ब अगर मिर्दाओं की बात कर लेता है तो मिर्दाओं की बॉलिटाइजेशन के मांदिन सबसे ज्यादा हान होती है लास्ट टाइम हम लोगों नहीं पढ़ाता आज का अपना टॉपिक है जो फास्पेटिक और जो हता मैथड़ फटलाइजर अप्लिकेशन ठीक है काया जाता है पहला कार्वनिक फास्पोर स्ट इसमें तैनों को पढ़ना है इसमें भी तीन आते है इसमें परात्मिक जट्तिक इंदीम्र मिर्दा का पीज कितना होता है साड़े साथ ठीक है तो यह चीज है आपको यहां से ध्यान रखना है इसके बाद यह देखिए प्रात्मिक आप सोफाफ को देखें फटलाइजर में आपको जैसे कि बहुत इसमें सब्जाने वाली क्या बात है तो आपको जैसे बताया वह तरी प्रात्मिक आर्थों फास्पोर्ट अमली मिर्दाओं में पाया जाता है ठीक है तो यह होगा है अब इसी को पढ़ना जिसे कि हमने नाट्रोजन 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 को का वर्गी करना एक दोनों में इनको पढ़नाए अब जल में गुलनसीर बात करते हैं इसको एसे जहां हमने बताया है ऐसे जब आप लिखेंगे तो एसे लिखेंगे आपका देरे देरे करके आपके तयार दोलाट है ने रही है है जल में घुलंसील ठीक है अब इसमें देखेए जल में घुलंसील की बात करेंगे इसमें क्या है जिसकी वजह से जो है जल में गुलन्सील होते हैं इसका पर्योंग कम आवद में आपका जाएगा जाएगा यह सब जीज़े धान करना गया हो जो आद में किया जाता है इसकी परवित कैसे होता है निचर कैसी होता है तो दासी निचर की वहएं होते हैं तब वहां से निदों में इनका परवोग किया जाता है सुपर फाउप बिद्ध पलत सर्प्रीक अमन से मिलकर बना होता है ग्यंपल देख लेते हैं तो पुछा जाएगा सिंगल सुपर फास्पेट की जब बात करेगा इसमें नाटोजन इसमें जो होता फासपरस की मातरा कि दिए होती तो बारा परसेंट सुलफर 19 परसं कैल्सियम राग फासपेट देख रहे हैं राग फासपेट में जिप्शन हिस होते हैं आपको याद रखना अब दूसरा एक जांपल पर आते हैं डबल सुपर फास्पेट इसमें मातरा डबल देखेट दबल हो गया ठीक है डबल सुपर फास्पेट इसमें जो है अब बात कर लेते हैं घुल अन्सिल ठीक है इसमें फास्पेट पाया जाता है इसका परियोग लंबी अवजवाली फासलों में किया जाता है जैसे कि आपका गन्ना हो गया ठीक है वहां आपने पढ़ा था जो जल में घुलनशील होते हैं जाता है जैसे अंबने देखा क्या बताया इसका परियोग यू होता है यह बदाया जैसे आखा आपको लंबी अवजवाली फासलों में जिया जाता है जैसे प्रिश्य तीसरा आप जाएंगे में तीसरा होता है इसमें पढ़ेंगे दिए जल सार्टिक अमल में आगुलन इसको इसको द्यान को आगुलन से इसमें पाया जाता है त्यक्त इसका परियोग यह था बागवानी फस्रोंद यानि कि प्लान्टेशन आप में करते हैं जैसे कि आपका चाय हो गया काफी हो गया रवड हो गया इन में जो हता किया जाता है ठीक है अब तीनों आप के लंबे अवधिवालों के लिएसे आप कहा जाता है गन्ना गन्ने में उस्करते हैं किया जाता है जलता साटिक अम में आ घुलन सील चाई काफी हो गया रफ यह ध्यां रखना है इनका परियोग बहुत अमली में किया जाता है तीक है जैसे कि आपका आजाता है एक आपको यहां से ध्यां रखना है इसके बाद जब हम बात करते हैं आपका कुछ और इंपोर्टन पॉइंट है इसको ध्यान कियेगा जैसे कि जल में जल में घुलंसील परियोग भुवाई के समय किया जाता है ठीक है जबकि शाटिक अम्न में गुलंसील भुवाई के 20 से मैंने के 15 से 30 दिन में करते हैं ठीक है जल तसा पहले करते हैं है अब इसका बार आते हैं हम पढ़ते हैं फोटास बबदक कि भ भारत में थे फ्लिट्स नहीं पाई जाता है या इसना कि नमने कि अस्टीम आ जाता होता है इनकी परकित कैसी होती है अब इसको भी आप यहां से ध्यान रखिएगा बात करेंगे काल्सियुम इसमें मात्रा कितनी पाई जाती है अब एक कर्मर्जन फार्मूला भी आप इसी तरीके से याद रखेंगे इसकी इसका पुछ लेगा तो तरीके से आप ग्रेंगे та कि आगे वठलते हैं हम इसका चौन पॉर्म में पौक्याlair है। पॉदर फार्म मेंुपार्ट फम्मिकार्ण सिंगल सुपरफेट होता है अम्होनुंभान में एसको ध्यान रखेगा ग्रेणुल्स में जो हता है जो हता है जो है पूल ग्रेदवाल्स कि अदि एक हाँ हाँ मैं युट्रा कि मात्रा कि प्रसंट होती है इसकी कुछ सब्सक्सब्स來ब इस बहुत है oh कि अ लगया कितिए जी कुद्फ आप दो रहां तो जे पर अमॉणियां आनुदेहें सब्सक्राज्ट प्रकृतिया फ्रप्रण तो होता है वह कौन होता है ऐस सब्सक्राजद ऑनुणियर जी कैंछ अब हमको यहां पढ़ना क्या मैफटर्ड आप सॉल अप्लिकेशन पहले थोड़ा हम यहां पर लेते कांटेट्ट कितना-कितना पाया जाता है इसके वाद हम पढ़ेंगे अपना मैफटर्ड आप स्वाइल अप्लिकेशन आप तो जिंक सलफेट में जिंक की मात्ता पुछी कितना तो इसे तरीके से जब लिखेंगे इसी तरीके से जब लिख लेंगे आप ठोटे-छोटे भणनु में करकर के देखना थोड़ा-थोड़ा ना पूरा इसके łाद भाद धेलिक आज आज आप चार पढ़लो पढ़ लेना इसके बाद तीसरी नंबर हमने पोटा पढ़ाया था इसको पढ़ाया था इसको पढ़ लिखना अच्छी तरीके फोड़ी तीक है कि यह चीजें आप कर लीजिए का इसी तरीके से कि अब माते है में दाप जो है इसा ограничated की बात करते हैं की बात करते हैं की बातकि अपलिकेशन की बात करते हैं Она का सभिए करते हैं अब का से जादा अपने भारत में जो होती है पिछ लेगाना भारत सबसे ज्यादा पर्चली जो होते हैं फटलाजेकंट देने की बिद्धि काउन सी है ब्राड कोंस्ति है ठीक है एक होता है इन्हीं को हमको जो है पढ़ना जैसे आप मैंतरगाव फटलेजर अप्लिकेशन देने की विजिया दो होती है एक स्वाल अप्लिकेशन आप स्वाल फटलाजर अब इसमें क्या करना है आपको थोस अर्बरक होगा ठीक है इसको पढ़ना है आपको अब अप्लिकेशन आप स्वाल फटलेजर फोस अर्बरक का अप्यूब अब पहला मेथड क्या आता अप्लेश्मेंट पर स्थाफन विदी होता है बॉन्ड फ्लेश्मेंट होता है और इसके बाद तिसरा गोली अवेजन होता है ठीक है अब कौस्टिंग में छिड़काओ विद में एक एक बेस अप्लिकेशन होता है अधारी आधार अधार आवेधन होता है जब हमारा खेत को तयार करते समय JEFF दिया जाने वाला फटलाइजर क्या कहा जाता है आधार फटलाइजर ठाला ठीक है खेद की समय ठीक है और टू ड्रेसिंग खड़ी फसल में छिड़काओ करते हैं जैसे के नाटू जैन सल्फर माइगनेट सुच वो सकतों का एक है टॉप टू ड्रेसिंग करते हैं तो इसमें खड़ी फसल में जो खेद की तयारी की समय क्या देते हैं एक देते हैं तो इसमें आपका पाधा और कितना यूज करता है तो 30 परसेंट यूज करता है रेंज पूछता है तो तीस ते चालिस परसेंट जो होता है नाटूज का यूज होता है इंपॉइटन पॉइंट है इसको आप कीमा में जो किह सकते हो जालोगे एक में तो तुरह माहता है तुरह में ढकी पूइड़कर है यहां कि अपता है आप करता लूख को कि अब मैं ये किलता है किसे कहते हैं मिप्लेस्ट होता है कि इसे करते हैं प्लेश्मेंट क्या होता है फल विरिश के देत है प्रटरो अब्रलिश को जीतर और थे जाता है इसक्ति जीक फटीड़ की से अट्राप वृघ्ण आप अप्लिकेशन चाहर प्रकाल कि दिया जाता है काथ को ब्रोड कोस्टिंग आपको बहुत इंपोर्टेंट इसको पढ़ना आप लोग जानते ही है ठीक है इसके बाद इसमें दूसरी तरीका से जो दिया जाता है इसमें इसटार्टे सलूशन होता है और लिए पाप्लर्ट के लिए बेस्ट होता है ठीक है और फोलेर अप्लिकेशन पड़ी शिर्का होता है शिर्का करते हैं फार्टिकेशन किसी कहा जाते हैं सिचाई जल के साथ अरबर्सों का देना क्या करता है इंजेक्शन तो मिर्दा में जो होता है इसे कि मिर्दा होगी चलिए ठीक है यह मिर्दा होगी इंजेक्शन ऐसे देते हैं कि कि इसे तरीके से देते हैं मिर्दा में यह बहुत कम इसको भी करते हैं ठीक है कि एडियर अप्लिकेशन शिर्काव द्रोन के मात्यं से करते हैं जानते हैं कि अधर करने से लेवर कास्ट कमपड़ता है समय की बच्चत होती है और बादयों को अच्छे तरीके से मिल जाता है इतना था आप लोगों को अब यह देखना है तो इसमें बॉरान हो गया एक बता देते हैं ऑप आपको इसमें ध्यान रखना है जिसे बरान अवस्वरांस के रूप में पाया जाते हैं दो से पांच के परतहक्तər करते हैं कौपआर जो होता है कौपर सल्पीट इसमें दो से बचीज़ दो से पांच के परतहक्त नियाघ कि नहीं कर आइरन हो गया दो ऐते-पांच तक जिंक जिंक सुलपेट सब्सक्राइब गलोराइट के रूप में पांक से अभी तक मैंगनीज मांगनीशियूं सब्सक्राइब सुलफेट पांदस पंदरा के जी प्रद है तो अब इसके भारत में एंप्ट के आवेजन का अनपाथ क्या होता है किसी इस अनपाथ में होते हैं एक बनते हैं तो इसको ध्यार रखना आपको एंप्ट के का रेशियो आइवरेज की बात कर लेगा एवरीज पूछा जाता है तो चाहर अनपाथ क्या होतेशन समय और की दरखनेकर कमया घृण कि अनपाथ मोड़ में आप डिकी के बाद एंपीड के बाद है औरा सकसी जाद आधि अनपीड की बात करेंग only आओट आपको दीया जाता है तो उनके बात क्राफ के लिए सबसे जादा मुठ्र si यो कोन सा उसक्ति होता है देने से बहुत इंपोर्टन्ट कोसें बना हुआ है कि इसमें क्या होती है तिल की मातरा बढ़ जाती है जैसे कि यूज करते हैं तो यह चीज था आप लोगों को इतना ध्यां रखना है अब इसके बाद हम जो है पढ़ेंगे हम लोग दूसरा कुछ पढ़ेंगे अगला टॉपिक खाद को पढ़ेंगे ठीक है तो आज की क्लास ह यहीं तक रखते हैं और मेहनत कीजिए मेहनत की जो है झालता की कुझी होती है तो मेहनत की जी अराम से और अपने मादा पिता अप्या लखिये मिलते हैं काल एक ने टॉपिक के साथ हाथ को पढ़ेंगे तब तक लिजए हैं जैभार बंद इमात्रम